किसान भाई नमस्कार, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है देसी किसान पर। मैं हूं चंदन। साथियों, आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे सब वर्मी कंपोस्ट के बैग रखे हुए हैं। तो मैं आज एक आया हूं वर्मी कंपोस्ट के बैग कंपोस्ट के फार्म पे, और साथ ही साथ में यहाँ पे इंटीग्रेटेड फार्मिंग भी होती है। इस सेंटर का नाम है वैदिक कृषि केंद्र। ये एक अनोखा मॉडल है खेती का किसानों के लिए। एक अनोखा मॉडल इसलिए है कि कोरोना काल जब लॉकडाउन का टाइम था, उस टाइम पे भी यहाँ पे जो सत्रह वर्कर थे, जो मजदूर काम करने वाले थे, उस टाइम पर भी उन लोगों का सैलरी नहीं रुकी थी, किसी का जॉब नहीं गया था। जबकि देश में इतनी समस्याएं थी, बहुत लोग का जॉब चला गया, लेकिन इस मॉडल का, इस फॉर्म का किसी एक आदमी का भी जॉब उस टाइम पे नहीं गया, सभी को सैलरी मिलती रही थी। तो इसके सक्सेस का क्या राज है, क्या सफलता का राज है, कैसे ये फॉर्म इतने अच्छे संचालित हो रहा है, कौन संचालित कर रहे हैं, तो देर न करते हुए चलिए आपको सीधे मिलवाते हैं इस फॉर्म के संचालक से। पहले अपने बारे में बताइए थोड़ा सा कुछ किसानों को।
नमस्कार, मेरा नाम मुकेश कुमार पांडे है और मैं Navchetna FPO farmer producer organisation का सीईओ हूँ। यह एफपीओ नाबार्ड द्वारा सृजित है और विभिन्न डिपार्टमेंट के द्वारा क्रिया सहयोगित है।
ठीक है।
तो इस ये जो सेंटर है इसका नाम है वैदिक कृषि केंद्र और वैदिक कृषि केंद्र पे आप दूर तक देख सकते हैं वर्मी कंपोस्ट प्रोडक्शन का कार्य हो रहा है तथा इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर का काम हो रहा है।
ठीक है सर, इसकी शुरुआत कैसे हुई, कैसे इसका विचार आया आपके शुरुआत करने की?
आ, ये बात जिन दिनों माननीय प्रधानमंत्री जी ने ये वक्तव्य दिया था कि काश हमारे हिंदुस्तान के किसानों का इनकम डबल हो जाए, तो उस प्रेरणा को देखते हुए सिंस मैंने रूरल डेवलपमेंट में पढ़ाई की थी और आईआईटी बीएचयू द्वारा कई तरीके के वर्कशॉप को अटेंड करने के बाद ये विचार आया क्यों ना हम वेस्ट टू वेल्थ की क्रिएशन की तरफ देखें और जो गांव में अपशिष्ट पदार्थ हैं उससे हम एक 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 मूल्यवान चीज़ों का क्रिएशन करें।
हाँ। ठीक है। हम्म। ठीक है सर, इसकी शुरुआत कितने बेड से हुई थी, आपके पास कितने बेड हैं इस समय?
आ, बात 2018 की है, हमने शुरुआत सिर्फ दो बेडों से की थी, लेकिन नाबार्ड के वाड़ी कार्यक्रम में जिस तरीके से हमारे वर्मी कंपोस्ट की डिमांड आती रही उस हिसाब से हमें बड़ा हौसला मिला है।
जी।
नाबार्ड और कृषि विभाग मिर्ज़ापुर और उद्यान विभाग मिर्ज़ापुर के सहयोग से हमारा हौसला बढ़ता गया और आज हमारे पास यहाँ पे 380 बेड का वर्मी कंपोस्ट प्रोडक्शन हाउस है।
ठीक है सर, जब आप शुरू में 2018 में शुरुआत किए थे तो उस टाइम में क्या क्या परेशानियां आई थी आपको?
अगर चुनौतियों की बात करें तो निश्चित रूप से ये मेरे लिए एक नया व्यवसाय था।
जी।
इससे पहले मेरे परिवार में कोई व्यवसाय नहीं करता था, परंतु जब मैं इसमें आया तो मैंने बहुत रेकी की और प्रोडक्शन जब शुरू करना चाहा तो गांव के लोगों ने बोला देखिए ये पढ़ा लिखा MBA किया हुआ लड़का गोबर में अपना भविष्य तलाश रहा है और लोग काफ़ी हंस रहे थे।
जी। हाँ।
परंतु मैं अपने हौसलों पे सुदृढ़ था और नाबार्ड के द्वारा मिल रहे मार्गदर्शन के तत्वाधान में हमने इस काम को किया। कच्चा माल प्राप्त करने में तकलीफ आई, बाद में मार्केटिंग में समस्या आई, परंतु जिस तरीके से नाबार्ड ने अपने एफपीओ को प्रमोट करने की कोशिश की उससे हमारा हौसला बढ़ता गया और चुनौतियां कम होती गईं।
जी। अच्छा। ठीक है, तो ये आपके आसपास कच्चा माल आराम से मिल जा रहा है आपको?
अभी आ, कच्चा माल थोड़ा तकलीफ से मिल रहा है क्योंकि मेरा प्रोडक्शन बढ़ गया है, मुझे रॉ मटेरियल की सप्लाई अन्य गांवों से ले लेना पड़ रहा है।
हाँ।
हाँ। कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं है, सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉब्लम है।
अच्छा।
आज गोबर वाला सेंटर के नाम से ये विख्यात है और लोग खुद आके अपना पहुंचाते हैं।
अच्छा। ठीक है। अभी आपका उत्पादन कितना है, प्रोडक्शन कितना है यहाँ पर?
अगर प्रोडक्शन की बात करें तो विगत वर्ष जो प्रोडक्शन था हमारा वो साढ़े तीन हज़ार क्विंटल था।
हाँ।
इस बार हम प्लानिंग कर रहे हैं साढ़े छः हज़ार क्विंटल को रीच करेंगे।
हम्म।
जिस तरीके से विभिन्न राज्यों से, देश विदेश से हमें मार्केट मार्केटिंग का आर्डर मिल रहा है, उससे हमारा प्रोडक्शन हो सकता है साढ़े छः हज़ार क्विंटल के भी ऊपर निकल जाए।
हम्म। ठीक है। यदि कोई आपका वीडियो देखे कोई किसान शुरुआत करना चाहता है तो उसको कितने बेड से शुरुआत करना चाहिए, कैसे क्या ध्यान देना चाहिए उस चीज़ में?
देखिए, इस बिज़नेस की वाइबिलिटी दस बेड पे आती है।
ठीक है।
अगर दस बेड से कोई शुरू करे और लगातार नियम का जो सुचिता है वर्मी कंपोस्ट प्रोडक्शन का उनका अनुकरण करे तो दस बेड से करेगा तो उसको पंद्रह हज़ार रुपये महीने का इनकम हो सकता है।
हम्म। तो शुरू में खर्च कितना आएगा शुरुआत करने में?
अगर खर्च की बात करें तो मुख्यतः ये low cost economy model production house है।
हाँ।
लो कॉस्ट इकोनॉमी मॉडल पे आप बात करें तो दस बेड के लिए आपको लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपये खर्च करने होंगे।
ठीक है। अच्छा, ये इसमें आपका किस रेट में बिक रहा है?
हम मैंने इस इसको सिर्फ बिजनेस नहीं समझा, हम इसको सोशल एंटरप्रेन्योरशिप समझा, सामाजिक उद्यमिता की बात किया। हमने सोचा कि अगर रेट कम रहेगा तो किसानों में अफोर्डेबिलिटी बढ़ेगी, स्वीकृति बढ़ेगी, इसलिए मार्केट के कंपैरिजन में हमने रेट घटा के सात रुपया किलो, सात सौ रुपया क्विंटल के हिसाब से ये भेजता हूँ।
ठीक है। तो आप इसका अपना पैकिंग करके बेचते हैं, ब्रांडिंग करके कैसे बेचते हैं?
इसकी दो तीन तरीके की ब्रांडिंग है।
हाँ।
आईआईटी बीएचयू द्वारा ये सेंटर इंक्यूबेटेड है शिखर वैदिक कृषि केंद्र के नाम, हाँ।
ठीक है।
इसलिए ये एक वैदिक कृषि केंद्र के नाम से वर्मी कंपोस्ट प्रोडक्शन का पैकेज बनता है। हाँ। दूसरा नाबार्ड के द्वारा सृजित है, अतः नाबार्ड को और अपने एफपीओ को देखते हुए हम लोगों ने मृदा चेतना नामक वर्मी कंपोस्ट का एक प्रोडक्शन नाम रखा है।
हाँ। हम्म। अच्छा, ठीक है। तो आपका पैकिंग कितने कितने केजी का होता है?
अगर बात करें तो शुरुआत में हम पाँच किलो से लेके पचास किलो तक की पैकेट बनाते थे, लेकिन जिस तरीके से छोटे ग्राहकों की भी डिमांड निकल के आई है, हमारे व्यवसाय में हर ग्राहक हमारे लिए ईश्वर के समान है, अतः हम आधा किलो से लेके पचास किलो की प्रत्येक पैकेट में हम ये सप्लाई करते हैं।
अच्छा, ठीक है। तो सर आपका जो भी दो तीन सालों का अनुभव रहा है उसके आधार पर किसानों को क्या सलाह देंगे, ये सब बिजनेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या आपका एक्सपीरियंस रहा है?
हम्म। देखिए, मैं तो आ, अपने किसान भाइयों को, ख़ासतौर से पढ़े लिखे किसान भाई भाइयों के परिवार के बच्चों को से निवेदन करूंगा कि गांव में रोज़गार विकसित करिए, नौकरी की तरफ मत मुखातिब होइए।
जी। हम्म। ठीक है।
रोज़गार एक ऐसा प्लेटफार्म है जिससे आप दूसरों को भी रोज़गार दे सकते हैं। ये अनोखा सेंटर है, सत्रह लोगों को जॉब दिया है। कोरोना काल में भी हमने अपने उद्यमियों, अपने कर्मचारियों की नौकरी नहीं जाने दी, पैसा देता रहा उनको, इसलिए देता रहा कि हमारे पदार्थ का डिमांड मार्केट में बहुत अच्छा रहा।
अच्छा। हम्म।
तो मैं सभी अपने नवयुवक भाइयों से, किसान भाइयों से कहूँगा कि आप कृपया इस तरीके के व्यवसाय को, इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर मॉडल को अपनाएं और गांव में ही रोज़गार सृजित करें।
ठीक है।
लोगों को बताएं कि गांव में भी एक दुनिया बसती है जहां से पैसा कमाया जा सकता है।
जी। ठीक है सर, यदि कोई शुरुआत करना चाहता है तो यहाँ से कोई आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसके लिए?
हमारा ये ट्रेनिंग सेंटर आप देख सकते हैं और इस ट्रेनिंग सेंटर में निःशुल्क प्रशिक्षण हम देते हैं और हमें बड़ा हर्ष का अनुभव होता है अगर कोई भाई बहन, किसान भाई बहन आए बोले कि हमें प्रशिक्षण चाहिए तो हम देते हैं।
अच्छा जी। अच्छा। हम्म।
बल्कि हमने एक अनोखा और मॉडल अपनाया है, कोई हमारे सराउंडिंग्स में व्यक्ति है जिसको ये प्रशिक्षण चाहिए, बिना कुछ उनसे लिए मैं जाके प्रशिक्षण कर सकता हूँ और मैं विभिन्न ब्लॉक बीडीओ साहबान से जुड़ के प्रशिक्षण देता भी हूँ।
ठीक है। ठीक है सर, जानकारी देने के लिए धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।